अध्याय 5 श्लोक 16 भगवत गीता। ज्ञानेन तु तद् अज्ञानं येषां नाशितम् आत्मनः तेषाम् आदित्यवज् ज्ञानं प्रकाशयति तत्परम्। अनुवाद। परंतु जिनका वह अंतःकरण का अज्ञान आत्मज्ञान द्वारा नाश हो गया है, उनका वह ज्ञान सूर्य के सदृश सच्चिदानंद परमात्मा प्रकाशित कर देते हैं। व्याख्या। इस श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण अर्जुन को एक बहुत गहन रहस्य समझा रहे हैं। प्रकाश आता है और चला जाता है, अंधकार सदा है। यह अस्तित्व का आधार है, यह संपूर्ण अस्तित्व में व्याप्त है, किंतु यह स्वयं अस्तित्वहीन है। प्रकाश का अस्तित्व होता है, उसके होने से प्रकाश उत्पन्न होता है तथा उसके न होने से अंधकार पुनः व्याप्त हो जाता है। अंधेरे स्थानों पर बैठना आध्यात्मिक साधकों के लिए आशीर्वाद के समान है। घोर अंधेरे स्थानों पर बैठने से कुछ समय उपरांत साधकों को अपने शरीर की सीमाओं का पता नहीं चलता है कि कहाँ शुरू होता है और कहाँ इसका अंत हो जाता है। परंतु अधिकांश मनुष्य अंधेरे से घबराते हैं क्योंकि उनका मन अस्थिर होता है, किंतु चूंकि मन आंखों पर दृश्य दिखाने के लिए बहुत निर्भर रहता है, तो अंधकार के कारण जब आंखें दृश्य दिखाने में असहाय हो जाती हैं, मन भयभीत हो जाता है क्योंकि वह पांचों इंद्रियों पर पूरी तरह निर्भर हो जाता है। मनुष्य जो कुछ भी देखते हैं, सुनते हैं, अनुभव करते हैं, वह केवल एक हिस्सा है। वह मनुष्य को कभी भी पूरा अनुभव नहीं देगा। किंतु चूंकि मनुष्य अपनी इंद्रियों पर भरोसा तथा विश्वास करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि मनुष्य उनसे गहराइयों से जुड़ जाते हैं, इसलिए मनुष्य का समस्त अस्तित्व को जानने का भाव पूरी तरह से विकृत हो जाता है। मनुष्य आत्म अज्ञान के कारण ही आत्मज्ञान को प्राप्त नहीं कर पाते हैं। जीव आत्मा स्वयं ही ज्ञान है, ज्ञान जीव आत्मा का स्वभाव है, किंतु इस ज्ञान के इर्द गिर्द वासनाओं के कारण अज्ञान की इतनी मोटी परतें जमा हुई हैं कि मनुष्य को कभी-कभी इससे बाहर आने में कई जन्म लग जाते हैं। आत्मज्ञान तथा आत्म अज्ञान में केवल एक ही फर्क होता है। आत्मज्ञानी मनुष्य आत्म अज्ञान की गहरी नींद से जाग गए होते हैं, इसलिए हम बुद्ध को जागरूक अर्थात बुद्ध कहते हैं, जबकि उनका नाम सिद्धार्थ गौतम था। कुंडलिनी एक ऐसी ही सोई हुई ऊर्जा है जो मानव शरीर की रीढ़ की हड्डी के आधार पर कुंडलिनी सर्प के रूप में वर्णित है, जिसे साधक योग, आसन, प्राणायाम, ध्यान तथा जप जैसी विभिन्न अभ्यासों के माध्यम से जागरूक करने का प्रयास करते हैं। कुंडलिनी ऊर्जा जागृत होने पर नाड़ियों के माध्यम से रीढ़ की हड्डी द्वारा यात्रा करते हुए मानव शरीर के 112 चक्रों को सक्रिय करते हुए अंततः साधक को जागरूक कर देती है। तो इस श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण कह रहे थे कि जो जागरूक होते हैं उनका आत्मज्ञान अभिव्यक्त हो उठता है तथा उनका आत्म अज्ञान नष्ट हो जाता है। ऐसे मनुष्य ही इस अस्तित्व में परमात्मा को अनुभव कर पाते हैं। सोए हुए मनुष्य को अपना अनुभव ही नहीं होता है तो वे परमात्मा को क्या खाक अनुभव कर पाएंगे। किंतु ऐसे कई सोए हुए मनुष्य हैं जो परमात्मा की खोज करने निकल जाते हैं, किंतु उनकी खोज कभी पूरी नहीं होती है। हम कह सकते हैं कि आत्मज्ञान ही परम ज्ञान का द्वार है। योगेश्वर श्री कृष्ण ने पिछले श्लोक में कहा कि आत्मज्ञान आत्म अज्ञान से ढका रहता है, अतः मनुष्य दुख भोगते हैं। इस श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण दुख दूर करने का मार्ग बता रहे हैं। जब आत्म अज्ञान नष्ट हो जाता है तभी स्वयं का तथा परमात्मा का अनुभव होता है, वही आत्मज्ञान है।